स्टूडेंट, आज की इस वीडियो में आपको बताएँगे हम शब्दालंकार और उसके प्रकार के बारे में और उसके कुछ उदाहरण जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है और जो आसानी से याद हो सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले है शब्दालंकार। शब्दालंकार दो शब्दों से मिलकर बना है, शब्द धन अलंकार। ठीक है, इसकी परिभाषा क्या है? जिस अलंकार में शब्दों के प्रयोग करने से काव्य की शोभा बढ़ती है। ठीक है, ये कितने प्रकार के होते हैं? तीन प्रकार के होते हैं। पहला है अनुप्रास, यमक और श्लेष। वैसे तो होते हैं छह प्रकार के, लेकिन ये क्या है, मुख्य रूप से तीन ही प्रकार के होते हैं जो पेपर में आपको पूछा जाता है। तो इन तीनों में पहचान किस तरीके से किया जाएगा? अनुप्रास का मतलब होता है वर्ड, यानी कि अक्षर की आवृत्ति। आवृत्ति का मतलब कई बार रिपीट होंगे वो अक्षर। ठीक है, दूसरा है यमक अलंकार में क्या होगा, वो शब्द जो शब्द रहेगा, जैसे कनक कनक ते सौगने, यानी कनक कनक, यानी दो बार रिपीट हो गया तो यहाँ पर क्या हो जाता है, यमक अलंकार हो जाता है। अगला है श्लेष अलंकार। श्लेष अलंकार में क्या होता है, वो शब्द एक ही बार रहेगा लेकिन उसके अर्थ क्या होंगे, अलग अलग होंगे। ठीक है, तो चलिए अब एक एक करके सभी को देखते हैं। सबसे पहले तो देखना है अनुप्रास अलंकार। तो यहाँ पर है अनुप्रास अलंकार। अनुप्रास अलंकार पढ़ेंगे और इसके कुछ उदाहरण देखेंगे जो बहुत ही शानदार हैं, अच्छे से याद हो सकते हैं तुरंत देखने के बाद। तो यहाँ पर है अनुप्रास शब्द दो शब्दों से मिलकर बना है, अनुधन प्रास। अनु का अर्थ है बार बार और प्रास का अर्थ है वर्ण, यानी कि अक्षर। आप इसकी दो परिभाषाएँ लिख सकते हैं। एक हमने यहाँ पर जो आपको अच्छा लगे, यहाँ पर जब किसी वर्ण की आवृत्ति होती है वहाँ पर अनुप्रास अलंकार होता है। आवृत्ति का मतलब होता है कई बार रिपीट होंगे, ठीक है, बार बार। दूसरा परिभाषा आप लिख सकते हैं, जहाँ पर कोई अक्षर बार बार आए वहाँ पर अनुप्रास अलंकार होता है। ठीक है, चलिए अब उदाहरण देखते हैं। जैसे यहाँ पर दिया गया है रघुपत राघव राजा राम पतित पावन सीताराम। यहाँ पर रा जो है यहाँ पर कई बार रिपीट हो रहा है। ठीक है, तो यहाँ पर यह क्या है, अनुप्रास अलंकार है। दूसरा है तरन तनुजा तट तमाल तरुवर बहु छाए। यहाँ पर ता जो है ये ता बहुत बार रिपीट हो रहा है, इसलिए यहाँ पर कौन सा अलंकार है, अनुप्रास अलंकार है। अगला है चारु चंद्र की चंचल किरणें खेल रही हैं जल थल में। यहाँ पर चा जो है ये एक वर्ड है, यानी कि अक्षर है, ये कई बार यहाँ पर रिपीट हो रहा है, इसलिए यहाँ पर भी अनुप्रास अलंकार है। आप इसे स्पष्टीकरण में लिख सकते हैं, तो आप इसे अच्छे से नोट डाउन कर लीजिए। इसके बाद है यमक अलंकार। यहाँ पर है यमक अलंकार। शब्द का अर्थ होता है दो। ठीक है, अभी हमने बताया यमक अलंकार में क्या होगा, दो बार रिपीट होता है कोई भी शब्द।
जब एक ही शब्द ज्यादा बार प्रयोग हो परंतु हर बार अर्थ अलग-अलग हो, ठीक है, हर बार अर्थ क्या हो, अलग-अलग हो, ये आपको ध्यान रखना है। अर्थ जो होना चाहिए वो क्या होना चाहिए, अलग-अलग होना चाहिए, तब वहां पर यमक अलंकार होता है। जैसे पहला है उदाहरण में, कनक कनक ते सौगुनी मादकता अधिकाय वा खाए बौराए नर वा पाए बौराए। तो यहाँ पर आप स्पष्टीकरण में भी लिख सकते हैं, यहाँ पर कनक शब्द का अर्थ सोना और धतूरा है, ठीक है। और जब कोई आदमी या फिर कोई व्यक्ति सोना अधिक पा जाता है तो वो क्या हो जाता है, पागल हो जाता है, या फिर धतूरा खाने से भी पागल हो जाता है, ठीक है। यही चीज है यहाँ पर लिखा गया है। दूसरा है काली घटा का घमंड घटा, ठीक है, काली घटा का घमंड घटा। इसमें आप स्पष्टीकरण में लिख सकते हैं, यहाँ एक घटा का अर्थ है काली घटाएं, ठीक है, जो काले बादल होते हैं, और दूसरी घटा का अर्थ है कम होना, ठीक है, दूसरी घटा का अर्थ है कम होना। यहाँ पर जो लिखा गया है काली घटा का घमंड घटा, पहले घटा का अर्थ क्या है, काली घटाएं, और दूसरी घटा का अर्थ क्या है, कम होना, ठीक है। अगला यहाँ पर है उधो जोग जोग हम नाही, ठीक है, उधो जोग जोग हम नाही, ये आपके चैप्टर से ही है, उधो से चैप्टर कक्षा दस में ये है, ठीक है, उससे इसे लिया गया है। स्पष्टीकरण में लिखेंगे इस पंक्ति में पहले जोग का अर्थ है योग, योग, ठीक है, तथा दूसरे योग, सॉरी, तथा दूसरे जोग का अर्थ है योग्य, ठीक है। यहाँ पर जो पहला जोग है इसका अर्थ है क्या है, योग, और दूसरे योग जोग का अर्थ है योग्य, ठीक है। इसके बाद है यहाँ पर है श्लेष अलंकार, ये इस वीडियो का लास्ट टॉपिक है। तो श्लेष अलंकार जहां पर कोई एक शब्द एक ही बार आए, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना, एक ही शब्द एक ही बार आए किंतु उसके अर्थ अलग-अलग हो, किंतु उसके अर्थ अलग-अलग हो, तब वहां पर श्लेष अलंकार होता है। जैसे पहला है रहमन पानी राखिए बिन पानी सब सून, पानी गए न उब रहे मोती मानुस चून। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट उदाहरण है, आप इसे अच्छे से याद कर लीजिए, यही सबसे इंपॉर्टेंट उदाहरण है इस श्लेष अलंकार का। तो यहाँ पर पानी किसके किसके लिए यूज किया गया है, मोती के लिए, मानुस के लिए और चून के लिए, यहाँ पर तीनों के लिए किया गया है। तो यहाँ पर पानी के कितने अर्थ होंगे, तीन अर्थ होंगे, ठीक है। तो पानी का पहला अर्थ मानुष, मनुष्य के संदर्भ में है, इसका अर्थ है विनम्रता से, क्योंकि मनुष्य क्या होना चाहिए, विनम्र होना चाहिए। दूसरा पानी का अर्थ आभा, चमक या फिर तेज से है, क्योंकि चमक के बिना मोती का कोई मूल्य नहीं होता। जो मोती होती है उसमें क्या होती है, चमक होती है, अगर चमक ना हो मोती में तो उसका कोई मूल्य नहीं होता है। तीसरा है पानी का तीसरा अर्थ है पानी से ही, ठीक है, जिसका प्रयोग चून के लिए किया गया है। अगला उदाहरण है, मेरी भव, भव बाधा हरो राधा नागर सोए, जा तन की छाई पड़े श्याम हरित दुत होए। इसका स्पष्टीकरण में आप लिख सकते हैं, हरित का दो अर्थ है, एक होता है हर्षित यानी कि प्रसन्न और दूसरा हरे रंग से है, ठीक है। अगर आप स्पष्टीकरण लिखते हैं तो आपके नंबर नहीं कट सकते।